राहत की खबर है। सूरतगढ़ सुपर क्रिटिकल और छबड़ा थर्मल की दो इकाइयों से फिर बिजली उत्पादन शुरू हो गया है। राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम के लंबे समय से तकनीकी फॉल्ट और दुर्घटना के कारण बंद इकाइयों में से 660 मेगावाट क्षमता की सूरतगढ़ सुपर क्रिटिकल की इकाई सात से विद्युत उत्पादन प्रारंभ हो गया है। तो वहीं छबड़ा थर्मल इकाई से भी पूरी क्षमता के साथ 250 मेगावाट बिजली उत्पादन शुरू कर दिया गया है। राजस्थान विद्युत उत्पादन निगम के अध्यक्ष और एमडी आर के शर्मा के अनुसार सूरतगढ़ सुपर क्रिटिकल थर्मल विद्युत गृह की 660 मेगावाट क्षमता की इकाई नंबर सात करीब सात माह से जनरेशन ट्रांसफार्मर के आर फेज में हुए ब्लास्ट के कारण बंद थी। अभी राजस्थान सौर ऊर्जा में पूरे देश में अव्वल है, लेकिन अब प्रदेश को सौर ऊर्जा राज्य बनाने के लिए और सौर उत्पादन क्षमता को 142 गीगावाट तक ले जाने के प्रयास चल रहे हैं। इसी दिशा में बढ़ते हुए प्रदेश के ऊर्जा विभाग ने केंद्र की पीएम कुसुम योजना के कंपोनेंट सी के तहत सौर कृषि आजीविका योजना के पोर्टल की शुरुआत की गई है। ऊर्जा मंत्री भंवर सिंह भाटी ने आज विद्युत भवन में पोर्टल की लॉन्चिंग की। भाटी ने बताया कि सौर ऊर्जा संयंत्रों को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने सौर कृषि आजीविका योजना तैयार की है। ये पोर्टल किसान और डेवलपर की सुविधा के लिए बनाया गया है, जहां दोनों को रजिस्ट्रेशन कराना होगा ताकि लीज पर भूमि देने वाले किसान और डेवलपर को सौर ऊर्जा संयंत्र लगाने की पूरी सूचना मिल सके।